नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर मैं आपका स्वागत करता हूं Fantasy Winning 11 YouTube channel पर। और दोस्तों हमेशा की तरह आशा यही करता हूं कि आपके चेहरे पर मुस्कान होगी। दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं Byju's Bengal inter district T twenty tournament के बारे में। दोस्तों MUN और BH के बीच में ये मुकाबला है। दोस्तों दोनों ही टीमों की यदि देखा जाए दोनों ही टीमों को इस टूर्नामेंट में तो एकदम कमज़ोर साबित ये दोनों ही टीमें हुई हैं। दोस्तों अभी तक नज़र डालें इनके मुकाबलों के बारे में तो दो मुकाबले MUN ने खेले हैं और दोनों के दोनों मुकाबले दोस्तों इन्होंने हारे हैं। और दोस्तों ऐसा ही कुछ BH के साथ रहा है, तीन मुकाबले टूर्नामेंट में इन्होंने खेले हैं और दोस्तों इन्होंने भी तीनों के तीन मुकाबले हारे हैं। लेकिन देखा जाए दोनों ही टीमों के आपस में कंपेरिजन के बारे में बात करें दोस्तों BH की टीम यहाँ पर मजबूत रहने वाली है, क्योंकि इनके जो इनके द्वारा जो तीन मुकाबले खेले गए हैं वहाँ पर दोस्तों पहले मुकाबले में तिरासी रन इन्होंने बनाए हैं, दूसरे मुकाबले में 113 और तीसरे मुकाबले में 110 रन यहाँ पर बनाए हैं। पहले मुकाबले में आठ, दूसरे मुकाबले में नौ और तीसरे मुकाबले में नौ विकेट दोस्तों इन्होंने गिराए हैं। लेकिन बात करें MUN के बारे में तो पहले ही मुकाबले में छियालीस रन पर यह टीम दोस्तों ऑल आउट हो गई थी। वहीं बात करें अगले मुकाबले में एक सौ दस रन बनाए हैं यहाँ पर नौ विकेट के नुकसान पर। दोस्तों ऐसा नहीं है कि ये दो दोनों ही टीमें ऐसी रही हैं जिनके विकेट ज़्यादा गिर रहे हैं। दोस्तों पूरे टूर्नामेंट की कहानी यही आई है अभी तक कि दोनों ही टीमें जो आपस में मैच खेलती हैं दोस्तों, यानी पर मैच में आप यदि एवरेज देखें सत्रह से अठारह विकेट दोनों ही टीमों के गिर जाते हैं। यानी पूरे टूर्नामेंट में देखा गया है दोस्तों काफ़ी ज़्यादा विकेट गिर रहे हैं और रन दोस्तों बिल्कुल भी इस मैच में नहीं, इन इन मैचों में नहीं बन रहे हैं। पूरे टूर्नामेंटों का जो एवरेज स्कोर अभी तक निकल कर आया है दोस्तों पहली पारी का एक सौ बीस से लेकर एक सौ पच्चीस का एवरेज स्कोर निकल कर आया है। वहीं अगर विकेटों की बात करें दोस्तों हर इनिंग में दोस्तों पर इनिंग में सात विकेट का एवरेज यहाँ पर निकल कर आया है। यानी दोस्तों आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बॉलरों की इस मैच में कितनी अहमियत रहने वाली है। और दोस्तों आज के इस मैच में हम भी दोस्तों grand league head to head और किसी प्रकार की लीग में दोस्तों बॉलर को ही कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाने वाले हैं। दोस्तों पूरी कोशिश करने वाले हैं कि दोनों ही इनिंगों के यानी चालीस ओवर में से दोस्तों कम से कम छत्तीस ओवर हम यहाँ से कवर कर सकें। दोस्तों सबसे पहले तो शुरुआत करते हैं हम बॉलरों से दोस्तों सबसे पहले स्टार्ट करने वाले हैं, यानी बॉलरों पर सबसे पहले हम नज़र डालने वाले हैं कौन से ऐसे बॉलर हैं जो हमारे लिए grand league head to head league किसी प्रकार की लीग में हमारे लिए बेस्ट पिक रहने वाले हैं। लेकिन दोस्तों उससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और दोस्तों बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। दोस्तों वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, वीडियो यदि पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। सबसे पहले दोस्तों हम आप बात कर रहे हैं बॉलरों के बारे में, तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहला नाम जो आपको दिखाई देता है जिसका नाम दोस्तों यहाँ पर है दोस्तों गरई के बारे में बात कर रहे हैं, संजीव गरई के बारे में बात करें तो बैटिंग परफॉर्मेंस में यहाँ पर कोई बात नहीं होगी क्योंकि नब्बे और दसवें नंबर पर ये बैटिंग कर रहे हैं, लेकिन अपनी टीम के लिए लगातार चार ओवर का ये स्पेल फेंक रहे हैं। यानी ऐसे में देखा जाए दोस्तों तो ये स्पेल के हिसाब से ये हमारी टीम में शानदार पिक रहने वाला है और पिछले दोनों मुकाबलों में ये इन्होंने एक एक विकेट निकालने में सफलता प्राप्त की है। तो ऐसे में दोस्तों देखते हैं आगे और अच्छे प्लेयर आते हैं तो उनको हम टीम में रखने वाले हैं।
लेकिन फिलहाल दोस्तों चार ओवर का स्पेल अपना ख़त्म कर रहे हैं, उस लिहाज से इन्हें हम अपनी टीम में जगह देने वाले हैं। और दोस्तों बी एच के ये बॉलर हैं, यानी देखा जाए दोस्तों तो MUN की टीम कम कमज़ोर है, तो यहाँ पर दोस्तों विकेट निकालने में ये प्लेयर सक्षम रहने वाला है। इसके बाद दोस्तों या यदि बात करें अपन अनीश पांडे के बारे में तो 78% लोगों ने इन्हें अपनी टीम में शामिल किया है। दोस्तों इसका सबसे बड़ा कारण ये है कि इनके द्वारा खेला गया पहला मुकाबले में ही तीन ओवर फेंके और तीन विकेट निकाल कर टीम के लिए इन्होंने दिए हैं। इसके बाद लास्ट मुकाबले में दो ओवर फेंके हैं, हालांकि कोई विकेट नहीं मिला है, लेकिन दोस्तों ऐसे में बात करें तो आप इनके साथ आसानी से जा सकते हैं। विकेट टेकर दोस्तों ये बॉलर रहे हैं। दोस्तों यदि बात करें अपन मनोज महतो के बारे में तो 50% लोगों ने इन्हें अपनी टीम में सेलेक्ट किया है। दोस्तों बैटिंग ऑर्डर की कोई बात नहीं होगी क्योंकि लास्ट नंबर पर ये बैटिंग करते हैं। पहले मुकाबले में चार ओवर फेंके हैं, दूसरे मुकाबले में तीन ओवर फेंके हैं, यानी कि दोस्तों एक तरह से कह सकते हैं कि पूरे कंप्लीट ओवर कर कर ये टीम के लिए देते हैं। पहले मुकाबले में एक और दूसरे मुकाबले में एक विकेट भी टीम के लिए निकाल कर दिया है। तो दोस्तों ऐसे में आप इस बॉलर को भी अपनी टीम में शामिल जरूर कर सकते हैं। दोस्तों अब यदि बात करें अभिषेक खान के बारे में, तीन परसेंट लोगों ने अपनी टीम में सेलेक्ट किया है। दोस्तों आप इनको आसानी से ड्रॉप कर सकते हैं क्योंकि दोस्तों पांचवें नंबर पर ये बल्लेबाजी करते हैं और दोस्तों ये बॉलिंग सेक्शन में दिए हुए हैं, लेकिन ये बल्लेबाज हैं दोस्तों, बॉलर नहीं हैं, इसलिए आप इनको यहाँ से ड्रॉप कर सकते हैं। दोस्तों इसके अलावा बात कर रहे हैं अपन चक्रवर्ती के बारे में। दोस्तों चक्रवर्ती के बारे में यदि बात करें तो मात्र इनको एक ही मुकाबला खिलाया है और वहाँ पर भी दोस्तों इनको बॉलिंग नहीं दी गई है, इसलिए दोस्तों आप इनको आसानी से ड्रॉप कर सकते हैं। दोस्तों अब यदि बात करते हैं अपन विवेक कौरी के बारे में तो पचहत्तर परसेंट लोगों ने इन्हें अपनी टीम में शामिल किया है। दोस्तों बल्लेबाजी में पिछले मुकाबले में चौथे नंबर पर बैटिंग करने आए थे, वहां पर 19 रन इनके बल्ले से निकले हैं, लेकिन बल्लेबाजी पर ज़्यादा ध्यान न देते हुए दोस्तों बॉलिंग की बात करें तो पहले मुकाबले में चार, दूसरे मुकाबले में तीन और लास्ट मुकाबले में फिर इन्होंने चार ओवर फेंके हैं। और ऐसे में दोस्तों बात करें तो तीन जीरो और दोस्तों जीरो, यानी देखा जाए दोस्तों तो तीन मैचों में तीन विकेट निकाल कर टीम के लिए इन्होंने दिए हैं। इसके बाद दोस्तों बात करें एस के किस्मत अली के बारे में तो इक्यासी परसेंट से ज़्यादा लोगों ने इन्हें अपनी टीम में शामिल किया है। दोस्तों ये एक ऐसा बॉलर है जो आपको आसानी से विकेट देकर जाने वाला है। पहले मुकाबले में तीन ओवर इन्होंने फेंके हैं, वहाँ पर दो विकेट निकाल कर टीम के लिए दिए हैं। अगले मुकाबले में चार ओवर फेंक कर एक विकेट टीम के लिए निकाला है और पिछले ही मुकाबले में चार ओवर फेंक कर तीन विकेट अपनी टीम के लिए निकाले हैं। यानी एक तो दोस्तों कंप्लीट ओवर फेंक रहे हैं, अपना स्पेल खत्म कर रहे हैं और साथ ही साथ विकेट निकाल कर दे रहे हैं। दोस्तों ये एक ऐसा बॉलर है जो आपको आसानी से कैप्टन और वाइस कैप्टन बना बन सकता है। यानी दोस्तों आसानी से आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं किसी भी प्रकार की लीग में। वहीं अगर दोस्तों बात करें अपन दोस्तों श्यामल बुराई के बारे में तो 15 परसेंट लोगों ने इन्हें अपनी टीम में सेलेक्ट किया है। लेकिन दोस्तों आपको बता दें पिछले दोनों मुकाबलों में इस ब, इस बॉलर ने दोस्तों चार चार ओवर के स्पेल ख़त्म किए हैं और एक एक विकेट निकाल कर टीम के लिए दिया है। लेकिन दोस्तों आप इन्हें हंड्रेड परसेंट अपनी टीम में जगह दे सकते हैं। दोस्तों आप बिल्कुल भी ये ना सोचें कि बॉलर हम चार से पाँच नहीं खिलाएंगे। दोस्तों आप चार से पाँच बॉलर खिलाओगे आपको इसमें काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला है, क्योंकि दोस्तों एक बल्लेबाज ऐसा यहाँ पर बात करें पूरे दोनों जो मैच अपन देखेंगे दोस्तों इस मैच में हाईएस्ट स्कोर ही दोस्तों चालीस पचास के आसपास अपन को दिखने वाला है। यहाँ पर दोस्तों बल्लेबाज और विकेट कीपर में हम हम उसे कवर करने वाले हैं। दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन से हमें एवरेज बल्लेबाजी मिल जाएंगे, तो ऐसा कुछ नहीं है कि हम बॉलर को अपनी टीम में ना खिलाएं। दोस्तों बॉलर को खिलाओगे तो ही इस मुकाबले को आप आसानी से जीत सकते हो। दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें तो यहाँ पर हमारे सामने सबसे पहला नाम आता है आकाश हुसैन। दोस्तों परामिक के बारे में बात करें तो टीम के लिए ये ओपन कर रहे हैं, दोनों मुकाबलों में ओपन किया है दोस्तों, जीरो जीरो रन इनके बल्ले से निकले हैं, यानी दोस्तों आप इनको आसानी से ड्रॉप कर सकते हैं। विक्रम गोरई के बारे में बात करें तो नंबर चार पर ये बल्लेबाजी कर रहे हैं। साठ परसेंट लोगों ने इनको अपनी टीम में सेलेक्ट किया है। पहले मुकाबले में उनतीस, दूसरे मुकाबले में चार और तीसरे मुकाबले में नौ रन इनके बल्ले से निकले हैं। दोस्तों बल्लेबाजी के लिहाज से आप इन्हें टीम में जगह दे सकते हैं, लेकिन दोस्तों यहाँ पर यदि बॉलर हमारे सामने अच्छे आते हैं तो हम उनको टीम में जगह जरूर देने वाले हैं। दोस्तों इसके अलावा बात करें सौरभ मंडल के बारे में, लगभग हर बंदे ने इन्हें अपनी टीम में शामिल किया है दोस्तों, क्योंकि बात करें बल्लेबाजी तो दोस्तों उनके नीचे आती है, यानी पहले मुकाबले में छठवें, दूसरे मुकाबले में सातवें और तीसरे मुकाबले में आठवें नंबर पर इन्होंने बैटिंग की है। रन भी कोई खास नहीं है दोस्तों, पाँच, दो और तीन रन इनके बल्ले से निकले हैं। लेकिन बात करें बॉलिंग की, पहले मुकाबले में दो ओवर फेंके हैं माना, लेकिन इसके बाद जो दो दो मुकाबले खेले हैं वहाँ पर चार और चार ओवर इन्होंने फेंके हैं और लास्ट मुकाबले में तीन विकेट निकालकर टीम के लिए दिए हैं। यानी देखा जाए दोस्तों इस लिहाज से आप इन्हें हंड्रेड परसेंट अपनी टीम में जगह दे सकते हैं। दोस्तों इसके अलावा हम बात करने वाले हैं शौमिक घोष के बारे में। पंद्रह परसेंट लोगों ने अपनी टीम में शामिल किया है, लेकिन दोस्तों इन्होंने मात्र एक ही मुकाबला खेला है और इस मुकाबले में नंबर सात पर इन्होंने बैटिंग करते हुए तेरह रन बनाए थे और इसी मुकाबले में तीन ओवर फेंक कर हालांकि विकेट इन्होंने कोई नहीं फेंके हैं। तो ऐसे में दोस्तों आप इनको अपनी टीम में शामिल ज़रूर कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों ये कंप्लीट ओवर कर कर आपके लिए देने वाले हैं। और बल्लेबाजी दोस्तों बात करें तो सातवें नंबर पर ये बैटिंग करने वाले हैं और MUN team के हैं, तो आराम से दोस्तों इनकी बैटिंग यहाँ पर आने वाली है। दोस्तों अब बात करें यदि अंकित चक्रवर्ती के बारे में, दोस्तों आपके लिए शानदार कैप्टन और वाइस कैप्टन प्लेयर मिलने वाला है, क्योंकि दोस्तों बात करें बल्लेबाजी में तो नंबर चार और नंबर तीन पर इन्होंने बल्लेबाजी की है, आठ और तीस रन इनके बल्ले से निकले हैं। वहीं दोस्तों बात करें तो दोनों मुकाबलों में इन्होंने अपने स्पेल ख़त्म किए हैं, चार चार ओवर के इन्होंने फेंके हैं। पहले मुकाबले में एक मेडन के साथ एक विकेट भी निकाला है, हालांकि दूसरे मुकाबले में विकेट नहीं मिला है, लेकिन दोस्तों स्पेल ख़त्म कर रहे हैं और आपके लिए शानदार ये बॉलर साबित होने वाला है। आसानी से आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। दोस्तों बल्लेबाजों की बात करें तो उससे पहले दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पर हमारे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और दोस्तों वीडियो यदि पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। दोस्तों TELEGRAM CHANNEL से आप आसानी से हमसे जुड़ सकते हैं। दोस्तों डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहां से हमसे आराम से TELEGRAM CHANNEL पर जुड़ जाएंगे।
दोस्तों अब बल्लेबाजों में यदि बात करें तो यहाँ पर मात्र तीन ही ऐसे बल्लेबाज आपको दिखने वाले हैं जिन्हें लेकर आप अपनी टीम में चल सकते हैं। सबसे पहले बात करें सौम्या गुप्ता के बारे में तो दो मैच इन्होंने खेले हैं, दोनों ही मैचों में ओपन किया है और पहले मुकाबले में दोस्तों तीन और दूसरे मुकाबले में चार रन इनके बल्ले से निकले हैं। लेकिन अच्छी बात दोस्तों हमारे लिए ये है कि दोनों ही मुकाबलों में इन्होंने चार चार ओवर फेंके हैं और दो दो विकेट निकाल कर टीम के लिए दिए हैं। यानी देखा जाए दोस्तों तो ये आपके लिए काफ़ी शानदार कैप्टन और वाइस कैप्टन, छोटी लीग मतलब हेड टू हेड लीग में आप इन्हें आसानी से रख सकते हैं। वहीं ग्रैंड लीग में भी काफ़ी शानदार ऑप्शन ये आपके लिए रहने वाला है। इसके अलावा बात करें दोस्तों शुभदीप मंगल के बारे में तो दोस्तों 94 परसेंट लोगों ने अपनी टीम में शामिल किया है। दोस्तों ये प्रॉपर बल्लेबाज हैं, यानी पहले मुकाबले में ओपन आए थे, इसके बाद छठवें छठवें नंबर पर बैटिंग की है और दोस्तों बयालीस और तेईस रन इन्होंने छठवें नंबर पर आकर बनाए हैं। ओपन करते हुए पाँच रन बनाए हैं, यानी अगले मुकाबले में भी देखा जाए दोस्तों ये पाँचवें और छठवें नंबर पर ही बैटिंग करने आएंगे और संभल कर खेलते हैं दोस्तों, आपको स्कोर कर कर ये प्लेयर देने वाला है, इसलिए आप इनके साथ आसानी से जा सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों बात करें अपन आ, सबसे लास्ट में आपको देखने वाले हैं सुदीप्ता शाहिस। दोस्तों छियासी परसेंट लोगों ने इन्हें अपनी टीम में शामिल किया है। दोस्तों रनों के लिहाज से तो नहीं, लेकिन हाँ बॉलिंग के लिहाज से आप इन्हें अपनी टीम में ज़रूर जगह दे सकते हैं, क्योंकि पिछले मुकाबले में भी दो ओवर फेंके हैं, इससे पहले दोस्तों तीन ओवर फेंके हैं और दो विकेट अपनी टीम के लिए निकाल कर दिए हैं। बल्लेबाजी में पाँचवें और सातवें नंबर पर उन्होंने दो मुकाबलों में बैटिंग की है। दोस्तों हो सकता है आपके लिए ये बल्लेबाजी में भी रन कर कर दे जाएँ, लेकिन दोस्तों बॉलिंग कर रहे हैं तो उस उस लिहाज से आप इनको यहाँ से ट्राई कर सकते हैं। तीन बल्लेबाज दोस्तों आपको बताए हैं, बड़ी आसानी से आप इन्हें सेलेक्ट कर सकते हैं। विकेट कीपरिंग की बात करें तो यहाँ पर आपको गौरव यादव और अयन सिन्हा दोनों दिखने वाले हैं। दोस्तों गौरव यादव की बात करें तो नंबर तीन पर और अयन सिन्हा नंबर एक पर बल्लेबाजी करते हैं। दोस्तों अयन सिन्हा की बात करें तो तेरह, ग्यारह और सात रन इनके बल्ले से निकले हैं, लेकिन दोस्तों तो गौरव यादव ने पहले मुकाबले में छः और दूसरे मुकाबले में सैंतीस रन बनाए हैं। दोस्तों आपको किस बॉलर को यहाँ से टीम में ट्राई करना है, दोस्तों आप सिन्हा को ज़रूर टीम में ट्राई करें, आप गौरव यादव को ड्रॉप कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों बात करें सिन्हा के बारे में तो ये बी एच के विकेट कीपर हैं और बी एच की दोस्तों जो बॉलिंग है वो सबसे ज़्यादा पॉइंट आपको दोस्तों ये यदि दो कैच ही पकड़ लेंगे दोस्तों तो ये आराम से गौरव यादव को गौरव यादव को पीछे छोड़ देंगे। तो हंड्रेड परसेंट दोस्तों आप सिन्हा के साथ जाइएगा। और दोस्तों इस तरह से आप आसानी से टीम बना सकते हैं दोस्तों। और यदि दोस्तों आप TELEGRAM CHANNEL से हमारे से नहीं जुड़े हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, आप आराम से TELEGRAM CHANNEL से हमसे जुड़ जाएंगे। दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।